लखीम पूर्खीरी में आशीयम योगी आदितिनाथ ने दौरा किया जहां उन्होंने कलेक्ट्रेड हाल में पहले अधिकारियों के शाथ विकास कारियों और कानून बिवस्था को लेकर बैठा की और हर विभाग की समीच्छा की बिधायक की सिकायत पर उन्होंने बिजली विभाग के एकसन को नलकूपो को शुचार बिजली विवस्था दिये जाने के निर्देश दिये इसके अलावा उन्होंने बार शंबंधी किये जाने वाले कारियों पर भी चर्चा की शाथ ही किशानों के गन्ना भुपतान को लेकर मीलों को भुपतान करने के भी निर्देश जारी किये कानून बिवस्था की समीच्छा करते हुए उन्होंने जिले में बढ़ रही हत्याओं पर चिंता जता कर स्पी को जरूरी दिसा निर्देश दिये इसके बाद ग्राम स्वराज अभियान के तहट चैनित गाओं के 150 परधानों के शाथ समवाच कर उन्हें विकास कारियों को लेकर मंत्र दिये और जल्द से जल्द सोचाले निर्मार के निर्देश देने के बस सीयम का काफिला सहर से सटे लहौरी नगर की तरफ रवाना हुआ जहां उन्होंने ग्रामी डोल के संग चौपार लगाई यहां उन्होंने गाउं में बचे हुए सोचाले पीम आवास रासन काड को अतिशीग्र पूरे करने के आदेश दिये विद्वा पेंसन पर नाराजगी जताते हुए उन्होंने शमाज कल्याण अधिकारी को तलब किया और गाउं की बारा लोगों की पेंसन तुरंत बनाने के निर्देश दिये साथ ही डियम को निर्देश दिये की बिजली और रसोई गैस कनेक्सन कैंप लगा कर लाभार्थियों को दिये जाएं ग्रामी डो को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा ग्रामश्वरा जभियान में साड़े चार हजार से जादा गाउं का चयन किया गया था जिससे गाउं में हर किसी तक पहुचाने की कोशिस की गई है लखीम पूर्खीरी से अभय वर्मा की रिपोर्ट कि अच्छी बात है कि वह दो तिल वो बच्चे हैं देखे बाद अपना पैस का खाता हम को खोड़ना चाहिए यह जंधन योजना इसलिए रागु की गई है जिससे जातन की किसी भी सब्सिभी करा लेकिन जो का बच्चे हुए है विजनी का कनेक्शन कितने लोगों के पास है जिनके पास है वो यह हाथ बड़ा करेंगे